अक्सर लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि सर आपका air fibre क्या हुआ, तो मैं आपको सबसे पहले वही दिखा देता हूँ। ये है अंबानी का दिया हुआ जो मुझको स्पेशल गिफ्ट किया गया था, ये है air fibre, ये है जो इंडोर लगता है छत पे, ठीक है। और उसके बाद ये है हमारे पास उसका STB box. दोस्तों ये सारी चीज़ें कबाड़ के अंदर पड़ी हुई हैं और इसके ऊपर आप देख पा रहे होंगे धूल भी काफ़ी लगी हुई है। तो बहुत मुश्किल से मैंने इनको ढूंढ के निकाला कहाँ पर मैंने इसको एक डेढ़ महीने पहले डाल दिया था, क्योंकि मैंने एक डेढ़ महीने पहले आपको एक ऐसा तरीका बताया था कि इन सारी नौटंकी से आपको दूर हटके बहुत ही कम मार्जिन में आप पूरे घर के अंदर internet चला सकते हो, वो भी 5G वाला। जो air fibre है ये आपको 30 एम बी पी एस की स्पीड देता है, लेकिन जो मैंने एक जुगाड़ बताया था उसमें आपको 100 एम बी से लेकर 200 250 जितनी भी आपकी फ़ोन में स्पीड आ रही होती है उतनी ही स्पीड पे आप पूरे घर में internet बहुत ही आराम तरीके से यूज कर सकते हो। तो दोस्तों air fibre को लगवाना देखिए बिल्कुल बेवकूफ़ी होती है, और अगर आप शौकीन हैं air fibre लगवाने के, अगर आप दिखाने के शौकीन हैं कि देखो देखो मेरे यहाँ air fibre लगा है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप इस चीज़ को समझिए कि air fibre ये लोग क्यों दे रहे हैं और हमको air fibre ना लेके अगर हमारे पास कोई दूसरा जुगाड़ है, ठीक है, घर में internet चलाने का, तो हम लोग उसका कैसे यूज कर सकते हैं, वो भी बहुत कम लागत में और स्पीड भी 4 गुना ज़्यादा। तो दोस्तों अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप ये वाला वीडियो ज़रूर देखिए। और फिलहाल आज मैं आपको एक नया तरीका बताऊंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि air fibre आप ना लगवा के, और अगर आपके पास जो मैंने पुराने वीडियो बताए हैं अगर आपके पास वो भी साधन नहीं है तब भी आप जो है फ्री घर के अंदर internet चला सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, फुल स्पीड के अंदर, ठीक है, और बहुत ही कम लागत में। तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ आपके पास होने चाहिए दो हैंडसेट। एक आपके पास 5G handset होना चाहिए, जो आपका 5G handset है, ठीक है, उसके अंदर 5G network भी आना चाहिए और उसके अंदर 5G वाला रिचार्ज भी पड़ा होना चाहिए। अब बहुत से मेरे जो दोस्त हैं, बहुत से मेरे जो व्यूअर्स हैं, बहुत से मेरे प्यारे जो है सब्सक्राइबर्स हैं, वो हमको कमेंट करते हैं कि सर हमारे जो है गांव के अंदर 5G network नहीं है। तो मेरे गांव में जो है 5G internet नहीं है, लेकिन मैं जब छत पे जाता हूं तो internet 5G आ जाता है, लेकिन मैं पूरे दिन छत पे तो नहीं बैठा रह सकता, तो कोई ना कोई हमको जुगाड़ बताइए। तो दोस्तों इसका भी मैंने जुगाड़ आपको बताया है। तो आज मैं आपको एक नया तरीका बताऊंगा, जो मैंने पुराने आपको जुगाड़ बताए हैं, अगर आप उन चीज़ों को कर पाने में समर्थ नहीं हैं, आपके पास उतना पैसा नहीं है, ठीक है, बल्कि वो वाले जितने वीडियो थे उनमें भी मैंने आपको बहुत कम लागत में बताया था। अगर आप वो भी चीज़ें सारी नहीं करना चाहते हैं तो मैं आपको एक बहुत सिंपल व सरल तरीका और भी एक बता देता हूं, और इसके बाद एक और भी मैं आपको तरीका बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको ये वाला तरीका बता देता हूं। तो यहाँ पर देखिए, ये हमारे पास जो है लावा का एक फ़ोन है। यहाँ पर जैसा कि आप अगर यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हमारे पास लावा का फ़ोन है, ठीक है, ये 5G फ़ोन है और इसके अंदर jio की 5G सिम पड़ी है। साथ ही इसके अंदर जो है 899 वाला रिचार्ज मैंने किया हुआ है। अब मैंने आपको बताया था कि आपको 899 वाला ही रिचार्ज क्यों करना है। जब आप 899 वाला रिचार्ज करते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो जो 899 वाला आप रिचार्ज करेंगे उस पर टू जी बी पर डे मिलेगा, साथ ही बीस जी बी एक्स्ट्रा मिलेगा। जो टू जी बी पर डे होगा, अगर आपके फ़ोन के अंदर 5G नेटवर्क आ रहा है तो आपका 5G अनलिमिटेड चलेगा, लेकिन अगर आपके पास फ़ोन के अंदर 4G नेटवर्क आ रहा है तो आपका टू जी बी इस्तेमाल होगा, उसके बाद बंद हो जाएगा और उसके बाद जो है आपका जो वो बीस जी बी दिया है वो इस्तेमाल होना चालू होगा। अगर वो पूरा ख़त्म हो जाएगा फिर उसके बाद आपका नहीं चलेगा अगर आपके फ़ोन के अंदर 4G नेटवर्क आ रहा है। इस बात पे आप ध्यान रखिए, अगर आपके फ़ोन के अंदर 4G नेटवर्क आ रहा है तो। लेकिन अगर आपके फ़ोन के अंदर 5G नेटवर्क आ रहा है तो आप चाहे जितना भी इंटरनेट यूज करो, जितना भी आपका मर्जी हो इंटरनेट यूज करो, कोई भी दिक्कत नहीं है। ना ही आपका जो वो टू जी बी पर डे वाला रिचार्ज है ना ही वो ख़त्म होगा, ठीक है, ना ही जो आपका वो बीस जी बी मिला है ना ही वो ख़त्म होगा, क्योंकि 5G इंडिया के अंदर अभी जो है अनलिमिटेड प्लान के साथ आ रहा है, ठीक है, चाहे आप जितना भी यूज करो कोई भी दिक्कत नहीं होती है। अब समझने वाली बात यह है कि बहुत से लोग कहते हैं कि सर 5G तो थोड़े दिन के बाद बंद हो जाएगा, फिर मैं क्या करूंगा। अब मैं आपको बता दूं, मैं शेयर मार्केट बहुत दिन से यूज कर रहा हूं। कंपनी के फंडामेंटल क्या होते हैं, कंपनी किस तरीके से ग्रोथ कर रही है, कंपनी के फ्यूचर प्लान क्या है, ठीक है, तो सारी चीज़ को तो सारी चीज़ें मुझे एनालिसिस करनी होती हैं पहले से ही, तभी हम उस कंपनी में रुपए लगाते हैं और उस कंपनी का जब शेयर ऊपर जाता है तो उसी तरीके से मेरा रुपए भी ऊपर जाता है, तो वहाँ से फ़ायदा और नुकसान दोनों होता है। तो मुझको जब कंपनी के बारे में पता होता है तो उसके फ्यूचर प्लान भी जानने को होते हैं। कहने की सिंपल सी बात यहाँ पर यह है, जो 5G अनलिमिटेड प्लान है वो फिलहाल 2 या 3 साल तक खत्म नहीं होने वाला है, इस चीज़ की मेरी गारंटी है। अब समझने वाली बात यह है कि टेरिफ प्लान जो होते हैं वो हर महीने या हर साल नहीं चेंज होते हैं, ठीक है। टेरिफ प्लान अभी 3 महीने पहले चेंज हुए थे, सारे रिचार्जों के दाम जो जितने थे उससे 20-20% और भी हाई हो गए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, ठीक है। और उससे पहले जो भी 3 महीने पहले हुआ था, उससे पहले 3 या 4 साल पहले टेरिफ प्लान जो है मतलब चेंज हुए थे। अब समझने वाली बात यह है कि बहुत से लोग कहते हैं कि सर इसका जो है अनलिमिटेड खत्म हो जाएगा, तो भाई इसका अनलिमिटेड अभी 2 या 3 साल तक नहीं खत्म होने वाला है, जब तक नए टेरिफ प्लान लागू नहीं होते। क्योंकि यहाँ पर जो टेरिफ प्लान है वो 2 या 3 महीने पहले आए थे, तो अभी 2 या 3 साल तक टेरिफ प्लान कोई नहीं आएंगे नए, ठीक है। और जब 2-3 साल बाद आएंगे तब का तब देखा जाएगा। फिलहाल अभी आपको ये सारी चीज़ें दिमाग के अंदर नहीं लानी है। और भविष्य के अंदर हो सकता है, क्योंकि टेस्ला जो है भारत के अंदर इंटरनेट देना चाहता है और लाइसेंस के लिए बात कर रहा है, लेकिन जो मुकेश अंबानी है वो भारत सरकार से अनुरोध कर रहे हैं कि ये जो टेलीकॉम स्पेक्ट्रम है इसकी नीलामी जो है की जाए, इस पे बोली लगाई जाए, डायरेक्ट लाइसेंस ना दिया जाए। तो आप मोटा मोटा मान के चलिए कि 2025 के अंदर टेस्ला का जो है internet भी आपको भारत में देखने को मिलेगा। और दोस्तों टेस्ला तो आप जानते ही हैं, बिल्कुल उसका जो प्लान होता है ना, उसका प्लान सीधे रॉकेट के तरीके से होता है। मतलब उसने प्लान कोई लॉन्च किया, समझ लो सफलता मिलनी ही मिलनी है। और जब भारत के अंदर वो आएगा ना तो उसकी टक्कर सीधे सीधे होगी jio से। अब दोनों ही लोग पैसे वाले हैं, कोई किसी से दबने वाला है नहीं, तो देखना तो देखने वाला होगा कि आने वाले भविष्य में क्या होता है। फिलहाल इन सारी चीज़ों से अभी अभी हमको लेना देना नहीं है, जब भविष्य में होगा तो इस पर भी मैं आपको वीडियो के वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि जो मैंने एक जुगाड़ आपके लिए लाया है, जो मैं आपको आज जुगाड़ बताने जा रहा हूं, तो यहाँ पर आपके पास 5G हैंडसेट होना चाहिए, ठीक है। एक आपके पास कोई भी हैंडसेट हो, चाहे 5G हो चाहे 4G हो, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर हमारे पास 5G हैंडसेट है, इसके अंदर 808 इसके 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 अंदर आठ सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज पड़ा है और इसमें 5G टावर आ रहा है। इसका मतलब ये है इसके माध्यम से मैं जितना internet चलाऊंगा अनलिमिटेड चलेगा, चाहे मैं जितना भी यूज करूं। इसके अलावा आपको क्या चाहिए, आपको इस तरीके का दो डोंगल चाहिए, ठीक है। इन सारी चीज़ों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और चाहे तो आप मेरे व्हाट्सएप चैनल पर जाके व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लें। वहां पर मैं आपके लिए बहुत ढेर सारी ढेर सारी डील्स लाता हूं और उसमें आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही सस्ते दाम पर देखने को मिल जाती हैं। तो दोस्तों इस तरीके का आपके पास दो डोंगल होना चाहिए और आपकी छत में जिन लोगों के नेटवर्क नहीं आता है, जिन लोगों के नीचे नेटवर्क नहीं आता है, तो वो ये जुगाड़ छत पे भी बना सकते हैं, ठीक है। तो जितनी ऊंची आपकी छत हो, जहां पर आपको फ़ोन इंस्टॉल अपना करना हो, तो उतनी आपको जो है ईथरनेट केबल ले लेनी है। और मैंने एक बार नहीं आपको हज़ार बार बताया है, आपको जब भी ईथरनेट केबल की ज़रूरत हो, सिर्फ आपको एक ही ईथरनेट केबल खरीदनी है, वो होती है कैट सिक्स। कैट सिक्स एक बहुत पावरफुल, बहुत ही अच्छा डाटा ट्रांसफ़र में और बहुत ही मजबूत जो है केबल आती है। जितनी ये ईथरनेट केबल की आपको ज़रूरत हो, आपको उतनी ईथरनेट केबल ले लेनी है, पाँच मीटर, सात मीटर, दस मीटर, नब्बे मीटर, ठीक है। तो फिलहाल मैं ये आपको टेस्ट नब्बे मीटर केबल के साथ करके दिखाऊंगा, जिसमें आपके दिमाग में ये ना शंका रहे कि छोटी केबल में ये वर्क करता है, बड़ी केबल में हो सकता है वर्क ना करे। तो दोस्तों वीडियो पर बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और दोस्तों इस वीडियो के अंदर एक गिव अवे भी है और अगर आप वो गिव अवे जीतना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को व्हाट्सएप चैनल पर पांच लोगों को भेजना होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा और साथ ही अपना और अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में दे देना है। तो वहां से मैं एक विनर निकालूंगा, वो सौ रुपये का गिव अवे जीत सकता है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, आगे की प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ कि और आपको क्या करना है।
इस तरीके का आपको डोंगल लेना है और इसके अंदर जो ये वाला जो ईथरनेट केबल है इसके अंदर आपको लगा देना है। और ये वाला जो डाटा केबल है टाइप सी वाला, ठीक है, ये इस 5G फ़ोन के अंदर लगा देना है। और अगर आपके 5G फ़ोन के अंदर, ठीक है, नेटवर्क नीचे 5G नहीं आता है, अगर आप छत पे लेकर इसका जाना चाहते हैं, छत पे इसको फिक्स करना चाहते हैं, तो इस तरीके का बांस आपको ले लेना है और जहां पर आपका नेटवर्क छत पे आता हो तो उतना ऊंचा आपको बांस लगा देना है, ठीक है। और आपको ये जो फ़ोन है अपने छत पे फिक्स कर देना है। दूसरी तरफ ये वाला जो इतना डाटा केबल बचा है, इसको आपको जहां पर भी आप दूसरा फ़ोन को सेट करना चाहते हैं वहां पर आप उस डाटा केबल को ले जाइए और आपको जितनी भी डाटा केबल की ज़रूरत हो आप उतनी ही ये ईथरनेट केबल, मतलब जो डाटा केबल है ये ईथरनेट केबल है, मतलब जो ये ईथरनेट केबल है उतनी ही आप लीजिए। और बेस्ट बाय लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मैं
वो वाला जो फ़ोन था मैंने उसको छत पे लगा दिया है, ठीक है, एक अलग डोंगल के अंदर, इस तरीके के डोंगल के अंदर। और यहाँ पर हमारे पास 90 मीटर की केबल है और इसकी जो ईथरनेट ये केबल है, ठीक है, इसमें हमको करना क्या है, इस तरीके का एक दूसरा डोंगल आपको लगा देना है, ठीक है। इस तरीके का आपको ये दूसरा डोंगल में लगा देना है, ठीक है। एक हमारा जो डोंगल है वो ऊपर लगा है छत में फ़ोन में, ठीक है। और जो ये दूसरे तरीके का जो सिस्टम है ये हमने अपने यहाँ पर लगा दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ठीक। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपने फ़ोन की स्क्रीन को ऑन कर दिया है और सबसे पहले मैं इसमें एक यूट्यूब चालू करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर हम सीधे म्यूजिक ही लगा लेते हैं, यहाँ पर म्यूजिक वाले में चले जाते हैं और यहाँ पर देखिए हमारा जो है इंटरनेट बहुत अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। अगर हम लोग ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए जो हमारा टीपी लिंक का जो राउटर था, ठीक है, ये उससे कनेक्ट है और इंटरनेट हमारा जो है वाईफाई के द्वारा बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब हम लोग यहाँ पर फ्लाइट मोड आपके ही सामने लगा के दिखा देते हैं। ये मैंने लगा दिया, देखिए इस पर फ्लाइट मोड, और जब हमने इस पर फ्लाइट मोड लगाया तो देखिए नीचे से यहाँ पर आ गया है नो इंटरनेट ऑफलाइन, ठीक है, नो थैंक्स। अब यहाँ पर अगर हम कोई भी चीज़ चलाना चाहेंगे तो वो नहीं चलने वाली है, ठीक है। देखिए यहाँ पर नो इंटरनेट आ रहा है क्योंकि हमने इसको फ्लाइट मोड पे लगा दिया है और यहाँ पर अब हमारा कोई भी चीज़ नहीं चलने वाला है। तो दोस्तों अब आपको करना क्या है, इस तरीके से आपको जुगाड़ बना लेना है, ठीक है। और इस वाली जो है टाइप सी केबल को या कोई और अगर आपके पास केबल जैसे माइक्रो वाली है तो इस पर आप एडाप्टर लगा के माइक्रो वाले में भी इसको कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। अब ये वाली जो टाइप सी केबल है मैं आपको मैं आप मैं इसको यहाँ पर थोड़ा रख लेता हूँ जिसमें आपको कुछ कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये इससे कनेक्ट है और ये हमारा फ़ोन इससे कनेक्ट है। तो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी चल रही है, आप देखते रहिएगा, ठीक है। जैसे ही मैंने इससे इसको कनेक्ट किया, अब आप ध्यान से ऊपर देखिए यहाँ पर एक नया जो है ऑप्शन आएगा और ये हमारा जो इंटरनेट है वो चलने लगेगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों एक हमारा ऊपर एक ऑप्शन आ गया है, ठीक है। ये ऑप्शन यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तो ये ईथरनेट का ऑप्शन होता है। यहाँ पर अगर आप देख पाएंगे तो ये हमारा ईथरनेट का ऑप्शन है और साथ ही हमारा फ्लाइट मोड भी लगा है। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये हमारा फ्लाइट मोड भी लगा है, ठीक है। और जो भी सारी चीज़ें थी तो मैं बहुत अच्छे तरीके से उन सारी चीज़ों का यूज कर रहा हूँ, ठीक है, कोई भी यहाँ पर दिक्कत नहीं है। और अगर मैं इसकी स्पीड चेक करना चाहूँ कितनी स्पीड आ रही है तो मैं आपको वो भी चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये स्पीड, और स्पीड के अंदर हम लोग चलते हैं।
तो दोस्तों देखिए बहुत ही अच्छी स्पीड निकल के आ रही है और अनएक्सपेक्टेड चीज़ मैं सारी चीज़ आपको करके दिखाता हूँ। जो चीज़ें संभव नहीं होती हैं उनको भी मैं संभव अपने यूट्यूब चैनल पर करके दिखाता हूँ। और मैं इस चीज़ की गारंटी लेता हूँ, जितने भी मैं नए नए वीडियो बनाता हूँ, जितनी भी मैं सारी चीज़ें करता हूँ, आपको कोई दूसरे चैनल पर नहीं मिलेगा। और साथ ही हमारे द्वारा बताई हुई बहुत सारी चीज़ें बहुत से जो यूट्यूब क्रिएटर हैं उनको देखते हैं, फिर उनको अपने चैनल पर करते हैं। लेकिन तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं एक बार फिर से इसकी आपको स्पीड टेस्ट करके दिखा देता हूँ, जिसमें आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो देखिए बहुत अच्छे तरीके से स्पीड भी मिल रही है, बहुत अच्छे तरीके से हमारा फ़ोन भी वर्क कर रहा है। अगर आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर 10 एमबी तक स्पीड गई हुई थी। अब यहाँ पर हम लोग, बहुत से लोग कहते हैं कि सर हमारे में ये डाउनलोड नहीं होता है, वो डाउनलोड नहीं होता है, और आपने बस ऐसे ही करके दिखा दिया। तो मैं इसमें आपको कुछ ना कुछ डाउनलोड करके भी दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर अगर हम गेम वाले सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पर देखिए सीओडी आ चुका है, और जो ये सीओडी है ये तकरीबन तीन जीबी के आसपास गेम है। तो जैसे ही हम लोग इस पर करेंगे देखते हैं इसकी स्पीड क्या आती है, ठीक है। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसी तरीके के मैं और भी वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर भी डालने वाला हूं। जैसे एक ये तरीका हो गया, इससे पहले भी मैंने आपको दो तीन तरीके बताए हैं और इसके अलावा भी मैं आपको और भी तरीके बताऊंगा, ठीक है। तो आप इंटरनेट बहुत ही आसान तरीके से अपने घर में अपने फैमिली मेंबर को यूज करवा सकते हैं 5G, और आपको ये सारी चीज़ें लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्योंकि इसको जब आप लेते हो तो इसमें आप सात सौ सात रुपये पर मंथ का पे करते हो, और जब भी आपका चलाने का मन नहीं है उसके बाद भी आपको जो है हर महीने पे करना होगा, क्योंकि ये जो होता है पोस्टपेड कनेक्शन होता है, हर महीने ऑटो बिल जनरेट होगा और आपको वो पे करना ही करना होगा। तो इन सारी नौटंकी से बच के आप जो है इस तरीके का सेटअप बना सकते हो, पूरे घर में बहुत ही आसान तरीके से इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो देखिए यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे तरीके से डाउनलोडिंग भी हो रही है। ये हमारा 20 एमबी के आसपास डाउनलोड हो चुका है और अगर आप ऊपर देखेंगे तो अच्छी खासी स्पीड भी चल रही है। अब यहाँ से हमको, हम इसको कर देते हैं कैंसिल। अब यहाँ पर मैं आपको मेन मुद्दा बताता हूँ। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर मेन चीज़ बताता हूँ कि आप इसके माध्यम से घर में इंटरनेट को कैसे फैला पाएंगे। तो यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारा फ्लाइट मोड लगा हुआ है और यहाँ पर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर हमको एक हॉटस्पॉट वाला जो है ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हॉटस्पॉट अभी ऑन इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हमारा फ्लाइट मोड लगा हुआ है। तो इसको फ्लाइट मोड को हम लोग हटा देते हैं और यहाँ पर वाईफाई भी हम लोग बंद कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए मैंने फ्लाइट मोड को हटाया, मैंने यहाँ पर वाईफाई भी अपना बंद कर दिया है, ठीक। जो हमारा टोटल कनेक्ट है ये इससे ही कनेक्ट है। अब हमको करना क्या है, यहाँ पर आप हॉटस्पॉट का ऑप्शन देख पा रहे होंगे, तो मैंने इसका हॉटस्पॉट को भी ऑन कर दिया। इसका मतलब ये है कि इससे जो इंटरनेट आ रहा है इस फोन के अंदर, और ये वाला फोन मैं कहीं ऐसी जगह पर रख दूंगा
जिसके हॉटस्पॉट से सब लोग internet आराम से कनेक्ट कर लेंगे और सारी चीज़ों का एक्सेस कर सकते हैं। अब चलिए मैं इसको आपको कंप्यूटर में टेस्ट करके दिखाता हूँ कि इस वक्त हमारे पास कोई और फ़ोन नहीं है जिससे मैं आपको कनेक्ट करके वाईफाई दिखाऊं, तो मैं आपको इसको कंप्यूटर में कनेक्ट करके दिखा देता हूं और साथ ही मैं प्रूफ भी आपको दिखा दूंगा, ठीक है, कि इसी के द्वारा चल रहा है, कोई मैं आपको गलत वीडियो नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो सीधे चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और वहाँ पर देखते हैं कैसा क्या चल रहा है।
दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को ऑन कर दिया है और यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर कोई भी हमारा internet कनेक्ट नहीं है। वहीं दोस्तों अगर आप हमारी फ़ोन की स्क्रीन के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि हमारा कोई भी मोबाइल डाटा कनेक्ट नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर हमने हॉटस्पॉट को ऑन कर दिया है। जब हम लोग हॉटस्पॉट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले जो है हम लोग हॉटस्पॉट, यहाँ पर दोस्तों जैसे ही हम हॉटस्पॉट के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आप हमारे हॉटस्पॉट का नाम देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का हमारा यहाँ पर नाम दिया गया है, ठीक है। और इसके अंदर कोई भी हमने सिक्योरिटी को नहीं लगाया है, ठीक। हमारा हॉटस्पॉट ऑन है और साथ ही यहाँ पर जो हमारा मोबाइल का डाटा है वो भी ऑफ है और हमारा वाईफाई भी ऑफ है। यहाँ पर अगर आप ऊपर यहाँ पर चिन्ह देख पा रहे होंगे तो जो ये मैंने आपको जुगाड़ बताया है ईथरनेट के द्वारा, तो ये ईथरनेट का साइन बन के आ रहा है। अब यहाँ पर अगर आप हमारे कंप्यूटर के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर हमारा कंप्यूटर के अंदर कोई भी अभी internet कनेक्ट नहीं है, हमारा वाईफाई भी बंद है। तो यहाँ से हम लोग वाईफाई को सर्च करेंगे, ठीक है। यहाँ से हम लोग वाईफाई ऑन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए अब हमारा internet है, ठीक है। अब हम लोग कोई एक ब्राउजर के अंदर कुछ चला के यहाँ पर देखते हैं। एक बार ब्राउजर को रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर जैसे ही हमने ब्राउजर को रिफ्रेश किया, यहाँ पर इस तरीके से ये बन के आ गया है और यहाँ पर हमारा आ जाएगा यूट्यूब, ठीक है। तो यूट्यूब के अंदर सबसे पहले हम लोग सारी चीज़ों को देखते हैं कि क्या हमारा यूट्यूब चल रहा है, नहीं चल रहा है। उसके देखिए ये हमारा जो है यूट्यूब बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर हमको देखने को नहीं मिलती है।
दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? I hope आपको ये वाला भी वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही अगर आप हमसे जो है वीडियो कॉल के माध्यम से जुड़ना चाहते हैं या फिर आप जैसे बहुत सारी चीज़ें पूछना चाहते हैं, बहुत सारे लोग नंबर मांगते हैं कि सर अपना नंबर नंबर हमको दे दीजिए, तो देखिए नंबर देना पॉसिबल नहीं होता है। तो इसी का मैंने सोल्यूशन निकाला है टेलीग्राम चैनल, ठीक है। हमारे पास एक टेलीग्राम चैनल भी है और एक टेलीग्राम चैनल चैट भी है। तो चैट से वहाँ पर हम लोग आपस में बातचीत कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे हम लोग व्हाट्सएप पर बात करते हैं ऐसे ही बात कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो उसका आप वीडियो बना के हमको भेज सकते हैं, फ़ोटोज भेज सकते हैं। तो वहाँ से जो है हम लोग आपस में बातचीत करके उस चीज़ों का सोल्यूशन निकाल सकते हैं कि आपके साथ क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों मैं इसी तरीके के वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, और मैं ऐसे वीडियो बनाता हूँ जो सीधे-सीधे आपसे ज़िंदगी से रिलेटेड होते हैं।